नमस्कार दशकों, यूटूब के मेरे चैनल में आपका उसागत है, आज हम चर्चा करेंगे विष्टिक लगन में सरकारी नौकरी का योग दशकों, विष्टिक लगन को सरपथम चुनने के लिए मेरा मुख्या कर्शन ये था, कि मैंने अपनी जिनकी में देखा है, कि विष्टिक लगन वाले जाता, चाहे सरकारी नौकरी में हो या वैपार में हो, उनको जीवन में संगश करना पड़ता है, इस कुनली में कुछ ऐ जैसी मेवस्ता है, देखिए जैसी, इस कुनली में बुद्ध जैसे शुग्रे की एक राशी तो एक आदश भाव में आती है, और एक राशी सब्तम भाव में आती है, साथी शुक्र जैसे शुग्रे की एक राशी सब्तम भाव में आती है, और एक राशी दौदश भाव मे आजाती है मैंने दर्श को अपने पहले वीडियो में बताया था कि कुंड़ी का छटा आटवा और बार्वा भाव को अपन गड़ा मानते हैं यानि इस भाव के स्वामी की दशा हो या इस भाव में कोई घ्रह बैटे हूं तो जातक को मुश्किलों का सामना करता पड़ता है इसलिए विष्टिक लगन की कुंड़ी में अगर बहुत अच्छे ग्रह की इस तरही है तब ही जातक का जीमन अच्छा वैतित होता है आज मैं आपके सामने विष्टिक लगन की कुंड़ी पर स्थूप कर रही हूं जिसमें जातक एक सरकारी नौकरी में कारेरत होके रिट जिस्टि है, कैसे? एक, दो, तीन, चार, पांट, शे, सात, आठ, यानि मंगर अपनी साथवी दिस्टि जो है दर्शमभाब पर डाल रहा है साथी कुर्ली में लगन में गुरू इस्तित है गुरू कुर्ली के धनबाब का और पंचम भाब का सौमी है और धन और पंचम भाव का स्वामियोकन लगन में स्तित है जो तिशास में माना जाता है कि कुंडली में अगर केंडर में लगन में गुरू स्तित है तो ऐसी स्तिती में कुंडली में सारे दोशों का नाश हो जाता है इसके साथ ही गुरू के साथ ही उचके केतुकी भी उती है और साथ ही उसके सप्टम भाव में उच राशी में बैठा रहू भी उसको देख रहा है इस प्रकार कुंडली के लगन और सब्तमभाब में दो उचके ग्रहे बैटे हुए हैं जो एक बहुत अच्छा योग बना रहे हैं साथी दशमेश सूरे जो है चोथे स्थान पर बैटा है जिसकी लाबेश बुद के साथ उती है इस प्रकार कुंडली के चोथे बाग में सूरे बुद अरिते योग बनाते हुए सूरे दशमेश सूरे अपने दशम भाब को दिश्टी भी दे रहा है कुंडली में सब्तमिस्तान का सूरे जो है जाके धनवाब में बैटा है वैसे तो ये अपने भाब से शडाष्टा को कर बैटा है पर अपन क्योंकि शुक्र धनवाब का कारग रहे है इसलिए अगर किसी जातक के धनवाब में शुक्र होगा तो उसको जिन्गी में कभी धन प्रकार दश्कों हमने देखा कि जाता कि कुणली में इस तरीके के योग बने जिनों ने उसकी कुणली को काफी अच्छा बना दिया लेकिन अगर उसकी कुणली में कुछ ऐसे योग बन जाते तो फिक शैद पर जिन्दिकी वार संगश करता रहता था पर एक्जामपल हम यही माने यही गुरू जो उसकी कुणली में लगन पर बैटा है अगर यही गुरू उसकी कुणली के छटे भाब में आ जाता तो जातक को संगश करा देता इसलिए विष्टिक लगन की कैसी कुणली है जब भी आपके पास फलित करने के लिए आए बड़ जातक के लगन का स्वामी बनता है मंगल और मंगल उसे निरंतर उस्सा वर्दक बनाता है और वो निरंतर कारे करना चाता है पर यह ज़रूरी नहीं है वो जितनी तेजना और तिंतेजी से कारे कर रहा है वह सब कारे उसके संपादित हो जाए इसलिए हमें ध्यान देना है क हमारे पास विष्टिक लगन की कोई भी कुणली आए तो हम ध्यान से देखें कि उसकी कुणली में कैस्तिरी बन रही है इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताओं कि इसी कुणली में अगर हम विचार करें कि क्या ये जातक वैपार कर सकता है तो दश को ये जातक वैपार भी कर सकता है इसका रीजन क्या है वैपार के लिए अपन विचार करते हैं सबसे पहले कुंडली के सब्तम भाब का अगर कुंडली के सब्तम भाब की पोजिशन अच्छी है तो वो जातक वैपार भी कर सकता है और देखिए इस कुंडली में सब्तम भाब का सामी शुक्र खुझ जाकर धन भाब में बैट गया और साथ ही वैपार करने के लिए जो अपन लाभाब का विचार करते हैं तो लाभाब का बुद्ध जो है खुझ जाकर दशम भाब में बैटा है और धनेश गुरु जो है लगन पर जाकर बैठा है इस वकार अगर किसी कुंडली में धनेश कैंद्र में साथ ही लाभेश भी केंद्र में हो तो ऐसी स्तिती में धन की स्तिती बहुत अच्छी माने जाती है जच को और मैं आपको बताना चाहूँगी अगर कुंडली में धन की स्तिती बहुत अच्छी हो साथ ही गुरू वा बुध जैसे घ्रया केंद्र में बैठे हो तो ऐसा जातक वैपार भी बड़ी सब्दा कोण में बैठा हुआ बुध है तो अच्छा होगा वैपार के लिए अपने भाब को भी देख रहा है पर नहीं यह उसके दर्शम भाब से आठवे भाब में आ गया कैसे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ तो पंचम भाब में अगर कोई घ्रया बैठा होता है तो बाब के सौमी की इस्तिती क्या है और विफडह का कारा कहा है बुध ओ कैसा बैठा है जो अपनी मीश अधिय तो नी विःड़ा बुध पर किशी भी ग्रहिशान नहीं का प्रबाब में एकुक ने ने एफे यह इसकत्तिती थी कि उसकी सर्कारी आप एंठी के माध्यम से मैंने आपको समझाया कि अपन किस तरीके से देखेंगे कि किसी विष्ठिक लगन की कु 1955स पूर्टा सख्षम हे ऐसी सिती में जाता कि कोह कोई नहीं कोई सरकारी लगती है इसके साथ ही अगर उसके दशम भाब के स्वामी की स्थिरी बहुत अच्छी हो जैसे यहां पे दशम भाब का स्वामी सूरे केंदरों मैटा है तो ऐसी और सुथ केंदरों मैट के दशम भाब को देख रहा है तो ऐसी स्थिती में जातका को न अब कुंडली के भागयवाब में शनी जैसे पाप ग्रह का हाना मितने उत्तम नहीं मानते क्योंकि शत्रुचेत्री होके आया है पर उसी शनी पर लगन में बैठे गुरू की दिष्टी होने से वो शनी भी जाता को अतनी हानी निपजा पाया और जाता को अपना लाइप में चीज मिल गई जिस मुकाम बे पहुसना चाहता था इसलिए दश्कों में ध्यान ये देना है अगर हम ये कह रहे हैं कि कुंडली के किसी भाग में किसी पर पाप कत्री योग है या किसी पर पाप ग्रह की दिष्टी है तो उसका मतलब है कि कोई पापी ग्रह उसको दिष्ट जाता है तो इसमें पाप दिष्ट कर देते हैं जिसके कारण कुंडली का फ़ल कम हो जाता है इस परकातें को आज में आपको विश्टिक लगन में किस परकार से सबकारी नौकरी होती है यह बताया और बताया और लाबेशर धनेश्ずर्सकार में तबद की रखिस्टिथन श वैपार के लिए बड़ी उपक्त हुती है कि चेते भाब से वेफिग करते हैं रुनणो को शत्रू का आट्वी भाब से विचार करते हैं को अचानक आने वाली अडिप्ता बृता करते हैं खर्चे का अगर इन छाट्वीय ओ बार्वीय भाब कोई ग्रही नहीं बैठा होगा तो ऐसी स्थिती में जाता के लिए जिन्गी की काफी मुश्किल असान हो जाएंगी वो अपनी जिन्गी में काफी सब्दा से आगे बढ़ सकेगा इसलिए अगर कोई जातक वेपार करना चाता है तो ऐसे जातक को वेपार करने से बचना चाहिए जैसे ब्रिष्टिक लगन का ही जातक है अगर इसका धनेश गुरु छटे भाव में आ जाता है या इसका लावेशबूद च्छेटे भाव में आ जाता है लावेशबूद बार में बारी में चला जाता हो तो ऐसे जातो है को वफणी का सामना करना पड़ता मैं, इसलिए आपको इस बात का हमेशा धियान रखना है कि किस जातक की सरकारी नौकरी लगेगी और किस जातक को वेपार में फैदा होगा दर्श को मैं आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो किर पैसे लाइक कीजिए, शेर कीजिए मेरे चैनले को सब्सक्राइब कीजिए नमस्का अदर्श को जैमाता दी